नमस्कार मित्रों, मैं दुर्गा प्रसाद मिश्र कादम्बरी कथामुख की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत करता हूं। पिछले पाठ में हम लोगों ने जाबाली के वर्णन के भाग तीन को देखा था। इसमें हम लोग चौथे भाग को देखेंगे। ठीक है, अब जाबाली के शरीर का, अंगों का जो है उनके वर्णन कर रहे हैं, उनके शरीर के अंगों का वर्णन कर रहे हैं जाबाली के। तो देखते हैं क्या लिखा है। अकलुषम अंगम उद्वहंतम, अकलुष माने निर्मल अंग को यानी शरीर के अंगों को उद्वहंतम यानी धारण कर रहे हैं कौन? जाबाली। अब जो उनके अंग हैं वो किस प्रकार के हैं उस चीज का यहाँ पर वर्णन चल रहा है। ठीक है, तो बता रहे हैं कि अतिचपलानाम इंद्रियास्वानाम अंतः संयमन रज्जुभिः इव आतताभिः। ध्यान देना है, जाबाली का वर्णन है। ठीक है, तो अतिचपलानाम इंद्रियास्वानाम अंतः संयमन रज्जुभिरिवातताभिः कंठनाड़ीभिः निरंतरावनद्ध कंधरम। ऐसे उनके क्या हैं, अंग हैं, शरीर के जो अंग हैं वो उनका वर्णन है। तो देखते हैं अति चपल, अति चपल का मतलब क्या होता है? अत्यंत चंचल, अत्यंत चंचल कौन है? अत्यंत चंचल इंद्रिय रूपी घोड़े। कौन है? इंद्रिय रूपी घोड़े। ठीक है, कठोपनिषद में आता है ना, इंद्रियाणि हयानाहुर विषयांस्तेषु गोचरान, मतलब जो इंद्रिय रूपी क्या है, घोड़े हैं। तो उसमें भी ऐसा जो है उपमा दी गई है कि इंद्रियों को क्या माना गया है, घोड़ा माना गया है। तो ये अत्यंत चंचल हैं, अत्यंत चपल यानी चंचल हैं, क्योंकि जहां भी मधुर रूप मने मने मधुर रस या फिर सुंदर रूप या फिर मधुर शब्द जहां भी सुनते हैं, देखते हैं, तो उसी के प्रति आकृष्ट होकर के ये इंद्रियां उन विषयों के प्रति खींची हुई चली जाती हैं। तो इंद्रिय रूपी जो घोड़े हैं वो उधर की तरफ ही भागने लगते हैं, उधर जिस तरफ माने अच्छे विषय, रूप, रस, गंध, स्पर्श, शब्द जिधर मिलते हैं उधर ही इंद्रिय रूपी अश्व दौड़ने लगते हैं। तो इसीलिए इनको अत्यंत चंचल माना गया है। तो अति चपल अत्यंत चंचल जो इंद्रिय रूपी घोड़े, इंद्रिय रूपी अश्व माने घोड़े, तो ऐसे घोड़ों ऐसे घोड़ों के, अब ऐसे घोड़े हैं तो उन घोड़ों को रोकने, रोकना भी पड़ेगा कि नहीं? जितने भी सांसारिक पदार्थ हैं उनको देख करके इंद्रियां उधर ही भागने लगती हैं, तो मनुष्य की प्रवृत्ति उधर ही आकर्षित हो जाता है। क्यों? क्योंकि इंद्रियां उसको खींच करके उधर ले जाती हैं। तो उनको जो है रोकना पड़ेगा, इंद्रिय रूपी घोड़ों को वहां तक नहीं पहुंचने देना है विषयों तक, अभी तो उनको बीच में ही रोक लेना है। तो घोड़ों के अंतः, अंतः का मतलब क्या है? बीच में, मध्य में रोक लेना है। तो रोकने के लिए क्या चाहिए? रस्सी चाहिए। रस्सी जो है उससे रस्सी चाहिए, लगाम चाहिए, तभी ना नकेल कसेंगे तो घोड़ा नहीं जाएगा उधर तक, इंद्रियां नहीं जाएंगी, उनको नकेल कसेंगे। तो उसके लिए क्या चाहिए? रज्जु चाहिए, रस्सी चाहिए। तो अंतः माने बीच में, संयमन का मतलब क्या है? रोकने के लिए, नियंत्रित करने के लिए, संयमित करने के लिए, ठीक है। <clears throat> बीच में संयमन यानी नियंत्रण, नियंत्रण, नियंत्रण के लिए, नियंत्रण के लिए जो रज्जु यानी कि रस्सी, ठीक है। तो ऐसी रस्सी जो रस्सियां हैं, मतलब कि घोड़ों के बीच में नियंत्रण के लिए, घोड़ों को विषय तक नहीं पहुंचने देना है, बीच में ही रोक लेना है। तो नियंत्रण के लिए क्या चाहिए? रस्सी चाहिए, रस्सी चाहिए यानी लगाम चाहिए। तो ऐसे लगाम इब माने की तरह, आतत, आतत का मतलब होता है अत्यंत दीर्घ, फैली हुई, फैली हुई मतलब लंबी। कौन? कंठ नाड़ी, उनकी जो कंठ की नाड़ियां हैं, कंठ मतलब गले की नाड़ी यानी कि जो सिराएं हैं गले की, गले की क्या है? नाड़ियां हैं। उन नाड़ियों से निरंतर, निरंतर का मतलब क्या है? लगातार। निरंतर का मतलब क्या है? लगातार, बिना किसी व्यवधान के। बात समझ में आई कि नहीं? निरंतर यानी कि लगातार माने अच्छे से, लगातार माने अच्छे से। अवनद्ध है, कंधर माने ग्रीवा, लगातार, अवनद्ध माने बंधी हुई, कंधर यानी ग्रीवा, ग्रीवा जहां ऐसा क्या है, अंग है, अंग यानी कि शरीर, ठीक है। कैसा शरीर है, जहां शरीर में जो ग्रीवा है वो अवनद्ध माने बंधी हुई है, निरंतर यानी लगातार, माने अच्छे से बंधी है, किनके द्वारा, कंठ नाड़ियों के द्वारा, गले की नाड़ियों के द्वारा, नाड़ियों के द्वारा निरंतर लगातार अच्छे से अवनद्ध बंधी है कंधर यानी ग्रीवा जहां पर, ऐसा उनका अंग शरीर है, शरीर के अवयव हैं। क्यों क्यों भाई कंठ नाड़ी से बंधी है? इसलिए क्योंकि इंद्रियां भागी जा रही हैं। अति चपल अत्यंत चंचल जो इंद्रिय रूपी घोड़े हैं, उन घोड़ों को अंतः मने बीच में संयमन मने नियंत्रण के लिए रज्जु भी मने रस्सी की तरह जो है गले की नाड़ियां हैं। गले की नाड़ियां ऐसा हैं जैसे इंद्रिय रूपी घोड़ों को रोकने के लिए जो है माने रस्सियां हों, तो अंतः मने बीच में ही रोक लेने के लिए, विषय तक ना पहुंचने देना, तो रोकने के लिए संयमन मतलब होता है बांधना, नियंत्रण करना, उसके लिए जो रज्जु यानी रस्सी लगाम, उस लगाम की तरह इव माने उसकी तरह जो है आतत माने लंबी लंबी फैली हुई क्या है, गले की नाड़ियां हैं, जो कि अत्यंत चंचल इंद्र रूपी घोड़ों को अंतः माने बीच में संयमन रोकने के लिए रज्जु जो लगाम होती है रस्सी, उसकी तरह जो है आतत माने फैली हुई जो गले की नाड़ियां हैं, उनसे निरंतर अवनद्ध लगातार अच्छे से अवनद्ध बंधी हुई कंधर यानी ग्रीवा है, जहां पर उन्होंने उनकी गर्दन में लंबी लंबी नाड़ियां दिख रही हैं और ऐसा लग रहा है जो इंद्रिय रूपी घोड़ों को बस में करने के लिए लगाम हो, ऐसा लग रहा है। तो ऐसे जो है ग्रीवा जहां पर है, ऐसे शरीर को धारण कर रहे हैं कौन, जाबाली। और जाबाली का शरीर, जाबाली के अंग कैसे हैं, तो बता रहे हैं कि समुन्नत विरल अस्थि पंजरम। समुन्नत का मतलब क्या है, ऊंचे ऊंचे। समुन्नत माने क्या है, ऊंचे ऊंचे, क्योंकि शरीर जो है अत्यंत दुबला हो गया है तो हड्डियां ही उसमें दिखाई दे रही हैं ऊंची ऊंची उठी हुई। समुन्नत यानी उठी हुई, समुन्नत मतलब होता है ऊंची उठी हुई। और चूंकि शरीर दुबला हो गया तो हड्डियां सब निकल आई हैं और हड्डियां चिपकी हुई नहीं, दूर दूर एकदम मांस उनमें हट गया है, तो इसीलिए विरल। विरल का मतलब क्या है, दूर दूर, सघन न होना। तो समुन्नत माने उठी हुई, विरल माने दूर दूर, अस्थि पंजर, उनके जो अस्थि पंजर हैं, उनके जो शरीर का जो कंकाल है, जो ढांचा है, हड्डियों का जो ढांचा है, कंकाल है, अस्थि पंजर है, वो विरल हो गया, दूर दूर हो गया और समुन्नत माने उठी हुई, बात माने उठी हुई माने अब हड्डियों का ढांचा, हड्डियां जो है एकदम क्या है, उठी हुई हैं। समुन्नत यानी उठी हुई अथवा उठा हुआ जो विरल दूर दूर अस्थि पंजर माने कंकाल, हड्डियों का ढांचा। तो ऐसे ढांचे वाला, ऐसे ढांचे वाला कौन है? उनका शरीर है, जाबाली का अंग है, अंग, हर अंग ऐसा है, ठीक है। और जाबाली का शरीर कैसा है? तो अंशावलंबी यज्ञोपवीतम, अंश पर अवलंबित यानी लटक रहा है, अंश मतलब है कंधे पर, अवलंबी यानी लटक रहा, यज्ञोपवीत अंश यानी कंधे पर लटक रहा, जनेऊ जहां, ऐसा क्या है, उनका अंग यानी शरीर है, जहां पर अंश यानी कंधे पर अवलंबी लटक रहा यज्ञोपवीत जनेऊ, कंधे पर जहां पर यज्ञोपवीत लटक रहा है, और उनका जो शरीर है वो कैसा है, तो बता रहे हैं कि इसीलिए ऐसा लग रहा है कि वायु बस जनित तनु तरंग भंगम, वायु के वश से, वायु मतलब होता है हवा, हवा के वश यानी प्रभाव से, हवा के प्रभाव से जनित यानी उत्पन्न, हवा के प्रभाव से उत्पन्न जो तनु माने हल्की तरंग लहरें, तो ऐसे हल्की जो लहरें, उन लहरों के भंग, भंग मतलब होता है लहराव, तिरछापन, लहरों का जो लहराव होता है ना, तिरछापन होता है। ये जो है लहरों का क्या होता है, तिरछापन जो होता है, तो ये ये यही क्या है, लहरों का भंग कहा जाता है। अथवा जैसे भौहें होती हैं, भौहों को तिरछापन उसको भंग कहा जाता है। तो तरंगों का माने लहरों का जो लहरों का जो लहराव है, तिरछापन है, वही क्या है, भंग है। तो वायु माने हवा के वश माने प्रभाव से जनित उत्पन्न जो तनु यानी हल्की जो तरंग लहरें हैं, उनका जो भंग यानी लहराव है, तिरछापन है, ठीक है। तो वो तिरछापन जहां पर हो गया है।
देखो समझना पड़ेगा थोड़ा सा, क्या है कि ये आगे विशेषण मंदाकिनी के प्रवाह को, प्रवाह में दे रहे हैं, अभी आगे समझ आएगा। उत्प्लवमान मृणालमिव, उत्प्लवमानम, उत्प्लवमानम, उत्प्लवमान का मतलब होता है तैर रहा है जल पर, जल पर तैरता हुआ मृणाल। मृणाल का मतलब क्या होता है? देखिए कहीं कहीं पर नभ ऐसा पाठ भी है, मतलब नया नया, ठीक है। कहीं कहीं पर क्या है, नव पाठ भी है, तो उसका अर्थ क्या होगा, नया नया। कहीं कहीं पर यज्ञोपवीत में जनेऊ में धवल पाठ दे दिया है, तो यानी वहां क्या होगा, सफेद जनेऊ, ठीक है। तो इसमें जो है कोई विशेष समस्या वाली बात नहीं है। तो अलग अलग प्रकार का पाठ है, लेकिन वो आप लगा भी सकते हैं। तो उत्प्लवमान माने कि जल के ऊपर तैरता हुआ, तैर रहा है। नव अगर पाठ है तो नया, और नहीं है तो कोई बात नहीं, ठीक है। कौन तैर रहा है, तो कहते हैं मृणाल तैर रहा है। कौन तैर रहा है, मृणाल तैर रहा है। कमलनाल जो है वहां पर तैर रही है। तो कमलनाल इव माने की तरह। अच्छा, लेकिन ये इव जुड़ेगा कहां पर, तो अभी आगे पता चलेगा आपको। ये मंदाकिनी प्रवाह में जुड़ेगा। मंदाकिनी का जो प्रवाह, मंदाकिनी किसे कहते हैं, आकाश गंगा। आकाश गंगा का का प्रवाह, प्रवाह मतलब धार, आकाश गंगा की जो धारा है, जलधारा, तो वो जलधारा जो है, वो जलधारा उसी में, जलधारा में क्या हुआ है, तो उत्प्लवमान माने जल के ऊपर तैर रहा है, मृणाल माने कमलनाल जहां, ठीक है। उत्प्लवमान माने जल पर तैरता हुआ, मृणाल यानी कमलनाल है जहां, ऐसी क्या है, ऐसी है मंदाकिनी की धारा, मंदाकिनी का प्रवाह, आकाश गंगा का प्रवाह। और उसी आकाश गंगा के प्रवाह की तरह, उस आकाश गंगा के प्रवाह की तरह क्या है यहाँ पर, अकलुष, अकलुष यानी निर्मल, कलुष कहते हैं पाप को, और अकलुष यानी कि निर्मल, निष्पाप रूप से। बात समझ में कि नहीं, एकदम स्वच्छ, कोई कीचड़ की इत्यादि यहाँ नहीं है। तो ऐसे जो मंदाकिनी का प्रवाह है, धारा है, जो कि अकलुष है, निर्मल है, और कैसी है, जहां पर उत्प्लवमान, जहां पर मृणाल यानी कमलनाल जो है उत्प्लवमान माने जल पर तैर रही है, और वो मंदाकिनी की प्रवाह माने धारा कैसी है, आकाश गंगा का प्रवाह, तो वायु बस जनित, जहां वायु माने हवा के बस माने प्रभाव से जनित उत्पन्न है तनु हल्की तरंगों का भंग, लहरों का लहराव, लहरों की तिरछापन जो है जहां पर उत्पन्न हो रहा है हवा के कारण, थोड़ा थोड़ा यहाँ पर लहरें लहरा रही हैं।
ठीक है, तनु माने हल्की हल्की लहरें जो जहाँ पर तिरछी हो रही हैं, लहरा रही हैं। तो ऐसा क्या है, मंदाकिनी का प्रवाह है, मंदाकिनी की धारा है, और वो क्या है, एकदम निर्मल है। तो ऐसे निर्मल अंग को मंदाकिनी की धारा की तरह, ये इव जो है यहाँ जोड़ना है, ऐसे मंदाकिनी की धारा की तरह निर्मल अंग को, अंग को यानी शरीर को, शरीर के अवयवों को उद्वहनतम माने वहन कर रहे हैं, उद्वहनतम माने धारण कर रहे हैं। कौन धारण कर रहे हैं? जाबाली। ठीक है, और अंशावलंब यज्ञोपवीतम, जहां अंश यानी कंधे पर अवलंबी माने लटक रहा है नया नया यज्ञोपवीत, जाबाली जो है, जाबाली के शरीर के ऊपर जो है माने कंधे पर जो है यज्ञोपवीत लटक रहा है। तो ऐसा लग रहा है कि जैसे मंदाकिनी का जो प्रवाह है उस पर, उसमें जो है सफेद सफेद कमलनाल उत्प्लवमान माने तैर रहा हो। बात समझ में कि नहीं? कमलनाल तैर रहा हो। और जो हड्डियां हैं जो इनके शरीर की, वो ऐसी लग रही हैं जैसे कि जो है तरंगे हों, जो हवा के कारण उत्पन्न जो है तनु मने हल्की तरंगों की भंग मने कुटिलता हो, तरंगे तिरछी तिरछी तरंगे हों, तो वो जो है कंठ नाड़ियां लग रही हैं इनकी, इनके जो मने गले की जो नाड़ियां हैं जिनसे जो है कंधरा ग्रीवा बंधी हुई है, वो नाड़ियां ऐसी लग रही हैं जैसे क्या हो, जैसे वहां पर जो है तरंगे हों, और अंशा मने मंदाकिनी के गंगा जी के प्रवाह की तरंगे हों। और अंशावलंबी यज्ञोपवीत कंधे पर लटकता हुआ जनेऊ वो क्या लग रहा है, जैसे उत्प्लवमान मृणाल हो, माने जल पर तैरता हुआ मृणाल कमलनाल हो। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर जो है तुलना बन जाती है हंसावलंबी यज्ञोपवीत से उत्प्लवमान मृणाल की। तो ऐसा जो मंदाकिनी का प्रवाह है वो आकाश गंगा की धारा है जो कि अकलुष निर्मल है, उसके समान निर्मल अंग को, शरीर को उद्वहनतम माने धारण कर रहे हैं कौन? जाबाली। अब कह रहे हैं कि अमल स्फटिक शकल घटितम अक्षबलयम अत्युज्ज्वल स्थूल मुक्ताफल ग्रथितम सरस्वती हारमिव चलदंगुली विवरगर्तम आवर्तयंतम। ठीक है, अब क्या कर रहे हैं, अमल, अमल मतलब होता है निर्मल, जो स्फटिक है, निर्मल जो स्फटिक है। ठीक है, निर्मल मतलब क्या होता है? स्वच्छ, मल से रहित। तो मल से रहित जो स्फटिक मणि है, उस स्फटिक मणि के सकल हैं। सकल मतलब होता है टुकड़े, स्फटिक के सकल यानी टुकड़े, ठीक है। स्फटिक मणि के क्या हैं? टुकड़े हैं। उन टुकड़ों से घटित माने बनाया है। स्फटिक मणि के अमल यानी निर्मल जो स्फटिक मणि के सकल यानी टुकड़े, उन टुकड़ों से घटित यानी बनाया है। क्या बनाया है? तो कहते हैं अक्षवलय। अक्षवलय का मतलब क्या होता है? रुद्राक्ष की माला, जो कि बलय की तरह, बलय यानी गोल गोल कंगन की तरह, जो कि क्या हो? गोल हो, ठीक है, जो कि कंगन की तरह क्या हो? रुद्राक्ष की माला। तो अमल माने निर्मल स्फटिक के जो है टुकड़ों से, मणि के टुकड़ों से घटित माने बनाया है किसको? अक्ष वलय को यानी रुद्राक्ष की माला को, ठीक है, रुद्राक्ष की माला को जो है बनाया है। ऐसे रुद्र बनाया है जिस रुद्राक्ष की माला को, उस माला को क्या कर रहे हैं? आवर्तयंतम। आवर्तयंतम का मतलब क्या है? माने घुमा रहे हैं माला को। आवर्तयंतम माने घुमा रहे हैं। क्यों घुमा रहे हैं? क्योंकि जब कर रहे हैं माला से, तो माला जब करते समय माला घुमाते रहते हैं ना, क्योंकि जब की संख्या पूरी हो जाए इसलिए माला को क्या कर रहे हैं? घुमा रहे हैं। इतना स्पष्ट हो गया कि नहीं? तो अब जो है वो माला कैसी लग रही है, तो उसको बता रहे हैं कि अति उज्जवल, अत्यंत, अति का मतलब क्या होता है? बहुत, बहुत उज्जवल। उज्जवल का मतलब क्या है? चमकदार, इस बहुत चमकदार। और स्थूल, स्थूल मतलब क्या होता है? मोटे। मुक्ताफल कहते हैं मोती। तो कहते हैं कि वो जो माला है, उस माला में जो मुक्ताफल माने मोती लगे हुए हैं वो बहुत स्थूल है, माने मोटे मोटे मोती हैं। और अति उज्जवल माने अति माने बहुत ज्यादा उज्जवल माने चमकदार मुक्ताफल माने मोती हैं। ऐसे मोतियों से ग्रथित यानी बनी हुई है, गुम्फित की गई है। ऐसे मोतियों से ग्रथित माने बनाई गई, ठीक है। बहुत उज्जवल यानी चमकदार, स्थूल मोटे मुक्ताफल यानी कि मोतियों से ग्रथित माने बनाई गई। क्या बनाई गई है? तो सरस्वती का हार बनाया गया हो, या बनाई गई सरस्वती का हार माने माला।
सरस्वती की हार मतलब माला। जैसे सरस्वती की क्या बनाई गई हो, माला बनाई गई हो, जो कि अत्यंत बहुत उज्जवल चमकदार स्थूल मोटे मोटे मुक्ताफल माने मोतियों से ग्रथित माने बनाई गई हो, क्या सरस्वती का हार सरस्वती की माला बनाई गई हो? बात समझ में है कि नहीं? ऐसे माला इव माने है की तरह, उस माला की, उस माला की तरह सरस्वती की जो हार है, माला है, उस माला की तरह क्या है? ये रुद्राक्ष की माला है, गोल गोल, ठीक है। उस रुद्राक्ष की माला को आवर्त्यंतम यानी घुमा रहे हैं। कहाँ घुमा रहे हैं कह रहे हैं भैया? तो कहते हैं कि चलद अंगुल विवर्गतम, ठीक है। चलत माने चलते हुए, अंगुली विवर्गतम, जो उंगलियां रहती हैं उन उंगलियों को जो बीच में क्या रहता है, हिस्सा रहता है, बीच का हिस्सा, विवर, विवर मतलब होता है छिद्र। तो जो अब उंगली में थोड़े छिद्र होता है, उंगली के दो उंगलियों के बीच में हिस्सा होता है ना, तो भाई चलत माने चलते हुए, अंगुली माने उंगली, तो उनकी उंगलियां क्या हैं, चल रही हैं। तो चलते हुए जो अंगुली यानी उंगली है, उस उंगली के विवर यानी छिद्र में गतम माने स्थित माला को, समझ आ गया कि चलत माने चलते हुए, अंगुली यानी उंगली के विवर माने छेद में, गतम माने स्थित, जो उनकी उंगलियां चल रही हैं लगातार माला घुमा रहे हैं, तो तो उस छेद में जो है स्थित जो अक्षबलय है, रुद्राक्ष की माला है, उसको आवर्त्यंतम यानी घुमा रहे हैं। कौन? जावाली। और वो प्रतीति कैसी हो रही? तो सरस्वती के हार की तरह, सरस्वती के माला की तरह, जैसे अत्यंत उज्जवल चमकदार स्थूल मोटे मुक्ताफल मोतियों से ग्रथित बनाई गई हो सरस्वती का हार, सरस्वती की माला, तो उसी माला की तरह चल चलते हुए अंगुली यानी उंगली के विवर, उंगली के जो विवर है, छिद्र है, उसके माने मध्य में जो स्थित माला है, माला को जैसे हाथ में रखते हैं ना दो उंगलियों के बीच में, तो उसको जो है आवर्त्यंतम यानी घुमा रहा है माला को जावाली, ठीक है। और वो माला जो है अक्षबलय माने रुद्राक्ष की माला है, जिसमें निर्मल स्फटिक के शकल यानी टुकड़े जो है घटित माने माने उसमें बनाए गए हैं, लगाए गए हैं, ठीक है, उनसे रचित है। तो इसीलिए ऐसा लग रहा है, ये हो रहा है, इसीलिए ऐसा लग रहा है। क्या लग रहा है कि अनवरत भ्रमित तारका चक्रम अपरम इव ध्रुवम, जैसे लगातार अनवरत माने लगातार, भ्रमित माने घूम रहा हो, तारका चक्र जिसके चारों ओर, समझ में आया कि नहीं, कि जहां पर जो है अनवरत माने लगातार, भ्रमित, भ्रमित का अर्थ क्या है? घूम रहा हो, ठीक है। अनवरत का मतलब क्या है? लगातार। भ्रमित यानी कि घूम रहा है, प्रवाह नाम के जो है वायु के द्वारा भ्रमित माने घूम रहा है। क्या घूम रहा है? तारका चक्रम। तारका चक्र यानी ताराओं का समूह, ठीक है। अनवरत माने लगातार, भ्रमित माने घूम रहा है। क्या घूम रहा है? तारका चक्र माने तारों का समूह लगातार क्या कर रहा है? घूम रहा है, ठीक है। कहाँ घूम रहा है? घूम रहा है जहां, लगातार भ्रमित माने घूम रहा है, तारका चक्र तारों का समूह जहां, ऐसा जो ध्रुव तारा है, ठीक है। क्योंकि जो ध्रुव तारा है वो जो, और वो भी अपरम इव, इव माने मानो, अपरम माने दूसरा, मानो दूसरा जो है क्या आ गया हो? ध्रुव आ गया हो। क्यों? समझना है, क्योंकि देखो ध्रुव है नक्षत्र, उसके चारों तरफ आ, सारे तारे घूमते रहते हैं, क्योंकि ध्रुव स्थिर नक्षत्र है ना, और अन्य सभी क्या है उसके चारों तरफ जो है घूमते रहते हैं। तो उसी प्रकार से यहाँ पर जो है ऋषि स्थित हैं और उनके जो है माने चारों ओर उनके जो बाएं हाथ में स्थित क्या है, माने जो माला है, वो माला भी लगातार क्या कर रही है? घूम रही है। तो इसीलिए समझ में आया कि नहीं, जैसे ऋषि, ये ऋषि हो गए, उनके चारों तरफ क्या है? माला, और वो माला लगातार घूम रही है, ठीक है। तो ऐसे ही क्या है, ध्रुव तारा है, उसके चारों ओर नक्षत्र सभी घूमते रहते हैं। भाई अनवरत लगातार भ्रमित माने घूम रहे हैं, तारका चक्र में तारों का समूह, जहां तारों का समूह लगातार घूम रहा, ऐसा जो ध्रुव है, तो ऐसा लग रहा है कि वो ऋषि नहीं है, क्या है, दूसरे को ध्रुव हैं, अपरम माने दूसरे इव माने मानो ध्रुव हैं, क्योंकि उनके चारों तरफ भी तारका चक्र भले ही ना घूमे, लेकिन रुद्राक्ष की माला तो घूम ही रही है, और रुद्राक्ष की माला में जो माने उसमें स्फटिक मणि लगी हुई है तो वो वो भी सफेद है, और तार, तारका चक्र ये भी सफेद है, ठीक है। ये समझ में आया कि नहीं यहाँ पर कि उस ऊपर से ये जुड़ा हुआ है, समझ आ गया कि नहीं कि चलत अंगुली विवर्गतम, क्योंकि वो उंगलियों की माने चलती हुई उंगलियों के बीच में छेद में जो है स्थित है आवर्तनतम, उस माला को घुमा रहे हैं, तो इसीलिए ऐसा लग रहा है कि जैसे ऋषि ना होकर के क्या हो ये अपरम इव, अपरम माने दूसरा, इव माने मानो ध्रुव हो, दूसरे ध्रुव तारे हों जिनके चारों ओर अनवरत लगातार भ्रमित घूम रहे हैं, तारका चक्र माने तारों का समूह जिनके चारों ओर लगातार घूम रहा है, ठीक है।
उन्नमता शिराजालकेन जरत्कल्पतरुमिव परिणतलता संचयन निरंतर निशितम। अब कह रहे हैं कि उन्नमता शिराजालकेन जरत्कल्पतरुमिव परिणतलता संचयन। परिणत मतलब होती हुई पक, परिणत का मतलब क्या होता है? पकी हुई। पकी हुई जो लताएं हैं, ठीक है, पकी हुई लताओं के संचय माने समूह, पकी हुई लताओं के समूह से निरंतर, निरंतर माने अच्छे से, घने रूप से, सघनता से, अच्छे से निश्चित, निश्चित मतलब भरा हुआ, भरा हुआ, जरत माने पुराना, बूढ़ा, कल्पतरु कल्प वृक्ष, उस कल्प वृक्ष की तरह, उस कल्प वृक्ष की तरह कौन है? जाबाली। ठीक है, जाबाली कैसे हैं? जरत माने पुराने बूढ़े, कल्पतरु कल्प वृक्ष की तरह हैं। तो कल्प वृक्ष कैसा कल्प वृक्ष? तो परिणत माने पकी हुई लताओं के संचय यानी समूह से निरंतर घने रूप से माने सघनता से अच्छे से निश्चित माने भरा हुआ जो पुराना बूढ़ा कल्प वृक्ष है उसकी तरह कौन है? जाबाली है। जाबाली भी कैसे हैं? तो कह रहे हैं कि उन्नमता सिराजालकेन। उन्नमता का मतलब क्या है? ऊपर की तरफ उठे हुए, ऊपर उठे हुए, ऊपर उठे हुए, ऊपर की तरफ उठे हुए, निकले हुए सिराजालक से, सिराजालक यानी नाड़ियों के समूह से, क्योंकि अब नाड़ियां शरीर में ऊपर की तरफ दिख रही हैं, माने नाड़ियों, नाड़ियों के जालक यानी समूह से। देखो ये लताओं के समूह से भरा हुआ है, पकी हुई लताओं के समूह से जरत कल्पतरु, पुराना बूढ़ा कल्पतरु का वृक्ष जो है भरा हुआ है, निरंतर माने घने रूप से निश्चित यानी भरा हुआ है। और ये जो जाबाली हैं, वो उन्नमता यानी ऊपर उठी हुई, जो शरीर से ऊपर निकल, निकली हुई सिरा जालक यानी नाड़ियों के जालक यानी समूह से निरंतर मने घने रूप से अच्छे से निश्चित माने भरे हुए हैं जावाली। जावाली के शरीर में नाड़ियां ही नाड़ियां अच्छे से भरी हुई, निरंतर मने बिना व्यवधान के पूरी तरह से निश्चित माने भरी हुई हैं नाड़ियां, ठीक है, अच्छे से। और यहाँ जो है, जो जरत कल्पतरु है, पुराना जो कल्पतरु कल्पवृक्ष है, वो परिणत माने पकी हुई लताओं के संचय से समूह से भरा हुआ है। तो इसीलिए जावाली और पुराना कल्पवृक्ष दोनों की तुलना की गई है। जावाली भी बूढ़े हो गए हैं, तो इसलिए बूढ़े कल्पवृक्ष की तरह हैं जिनका शरीर, कल्पवृक्ष का शरीर लताओं के समूह से निरंतर निश्चित, निरंतर माने घने रूप से सघनता से निश्चित भरा हुआ है। और ये उन्नमता माने शरीर से बाहर निकल रही, निकली हुई, ऊपर उठी हुई सिरा जालक माने नाड़ियों के जालक समूह से निरंतर घने रूप से निश्चित भरा हुआ है। तो ये चीज जो है जावाली में भी जाएगी और जरत कल्पतरु में भी। लेकिन ये जो है जावाली निरंतर निश्चित हैं, लेकिन किससे? जो है ऊपर उठी हुई नाड़ियों के समूह से। और परिणत माने पकी हुई लताओं के समूह से कौन निरंतर निश्चित है? तो बूढ़ा कल्पवृक्ष जरत कल्पतरु। समझ में आया कि नहीं? जरत जरत कल्पतरु जो है पकी हुई माने परिणत पकी हुई लताओं के समूह से जरत कल्पतरु निरंतर घने रूप से निश्चित भरा हुआ है। और जाबाली शरीर से ऊपर उठी हुई, निकली हुई जो नाड़ियां हैं, उन नाड़ियों के जालक यानी समूह से, सिराओं के समूह से निरंतर घने रूप से निश्चित भरे हुए जाबाली हैं, ठीक है। अब कह रहे हैं कि अमलेन चंद्रांशुभिरिव अमृतफेनैरिव गुणसंतानतंतुभिरिव निर्मितेन मानस सरोजलक्षालित शुचिना दुकूल बल्कलेन अद्वितीयेनैव जराजालकेन संच्छादितम। अब कह रहे हैं कि ऐसा लग रहा है मानो कि जरा के जालक ने उनको घेर लिया हो, ठीक है, जरा के जालक ने उनको क्या कर लिया हो, घेर लिया हो। कैसा जरा का जालक है? तो बता रहे हैं अमल, निर्मल है, ठीक है, क्या है? निर्मल है। क्या निर, ठीक है, निर्मल है। कौन निर्मल है? उनका जो दुकूल का बलकल, दुकूल मतलब होता है रेशमी वस्त्र, तो बलकल मतलब होता है वृक्ष की त्वचा। तो रेशमी वस्त्र और वृक्ष की त्वचा दोनों एक नहीं हो सकते, तो हम कहेंगे रेशमी वस्त्र की तरह, दुकूल माने रेशमी वस्त्र की तरह जो वलकल यानी वृक्ष की त्वचा है, उस त्वचा से संच्छादित यानी कि ढके हुए। संच्छादित का मतलब क्या है? ढके हुए हैं, ठीक है।
ढके हुए कौन? जाबाली। किससे ढके हैं? तो रेशमी वस्त्र की तरह, दुकूल की तरह, रेशमी वस्त्र की तरह वलकल बने वृक्ष की त्वचा से संच्छादित माने ढके हुए जाबाली। और वो रेशमी वस्त्र की तरह जो वृक्ष की त्वचा है, वृक्ष की त्वचा यानी वलकल है, वो वलकल कैसा है? अत्यंत निर्मल है, अमल है, माने अत्यंत स्वच्छ है। ऐसा लग रहा है जैसे वह चंद्र की अंशु माने किरणों से, इव माने मानो, ठीक है, इव का मतलब क्या है? मानो, चंद्रमा की किरणों से, अंशु कहते हैं किरणों को, तो चंद्र की किरणों से मानो निर्मित हो, निर्मित माने बना हुआ हो। जो ये वृक्ष की त्वचा है वो वस्तुतः वृक्ष की त्वचा नहीं है, ऐसा लग रहा है कि वो चंद्रमा की किरणों से इव माने मानो निर्मित माने बना हुआ हो। अच्छा, अथवा हो सकता है कि वो अमृत के फेन से बना हुआ हो। अमृत के का फेन रहता है ना, झाग, झाग से इव माने मानो बना, निर्मित माने बना हुआ हो। तो क्योंकि चंद्रमा की किरणें अत्यंत सफेद होती हैं, निर्मल होती हैं, तो अमल माने होता है निर्मल, निर्मल ही है ना वो वृक्ष की त्वचा, वो जो उनका वस्त्र है जिसको वो ओढ़े हुए हैं, तो ढके हुए, ढके हुए जाबाली हैं जिस वस्त्र से, वो वस्त्र निर्मल है। तो ऐसा लग रहा है जैसे चंद्रमा के अंशु माने किरणों से बना हुआ हो, और अमृत फेनैरिव, अमृत के फेन से, झाग से इव माने मानो निर्मित बना हुआ हो। ये निर्मित का अन्वय यहाँ इसमें भी होगा, इधर भी होगा और इधर भी होगा। गुण संतान तंतु भी, अथवा वो ऐसे धागों से बना हुआ है, वो धागे गुण हैं, क्योंकि ये सफेद माने जाते हैं। अमृत का फेना सफेद होता है, झाग, और चंद्रमा की किरणें सफेद निर्मल होती हैं। ऐसे जो गुण होते हैं वो माने सफेद माने गए हैं। गुण जैसे दया, गुण जैसे करुणा इत्यादि जो गुण हैं उनके अंदर, तो इन तप, तपस्या, ये ये सब क्या है? ये गुण हैं। तो जो गुण हैं उन गुणों के संतान कहते हैं समूह को। गुणों के समूह ही क्या है? तंतु हैं। तंतु माने धागे। ऐसे धागों से इव माने मानो मानो निर्मित माने बना हुआ है। कौन? ये बलकल माने वृक्ष की त्वचा से, जो वृक्ष की त्वचा रूपी वस्त्र, ये रेशमी वस्त्र की तरह है, क्योंकि ये अमल निर्मल है और ये इव मा, इसीलिए मानो चंद्रमा की अंशुओं से अथवा अमृत के फेन झाग से मानो अथवा गुण संतान तंतु भी गुणों के संतान मन समूह रूपी धागों से तंतुओं से इव माने निर, मानो निर्मित हो, बना हुआ हो। और ऐसा लग रहा है जैसे मान सरोवर होता है ना, मान सरह, मानस कहते हैं मान सरोवर को, ठीक है, मानस नाम का एक सरोवर है, मानस, मानस नाम का क्या है एक सरह माने सरोवर है, मान सरोवर जिसको कहते हैं। तो उस मान सरोवर के जल, जल से, मान सरोवर के जल से, अब कहीं कहीं पर छालन पाठ है, कहीं कहीं पर छालित पाठ है, तो जल से छालित, छालित का मतलब है धोया हुआ, और जहां छालन पाठ है तो अर्थ होगा धोने से। तो मानसरोवर के जल से छालित है, धोया हुआ है, अथवा छालन मने धोने से, सूची मने पवित्र, तो जल से छालित मने धोया हुआ है, इसीलिए धोया हुआ होने से सूची यानी पवित्र। पवित्र है कौन? ये वलकल, जो जो उनका वस्त्र है, जिस वस्त्र से वो ढके हुए हैं, ठीक है। मान सरोवर के, मानस कहते हैं मान सरोवर को, और सरह माने भी सरोवर होता है, तो मानस सरह माने मान सरोवर, वो मान सरोवर का जो जल है उस जल से छालित माने धोया हुआ होने के कारण, प्रक्षालित किए जाने के कारण, सूची यानी पवित्र, जो दुकूल की तरह, रेशमी वस्त्र की तरह जो उनका वलकल है, वृक्ष की त्वचा है, उस त्वचा से संच्छादित माने ढके हुए हैं कौन? जावाली। ऐसा लग रहा है जैसे उस त्वचा से न ढके हुए हों, अपितु अपितु जरा के कारण, किसके कारण? माने जरा के द्वारा ढके हुए हों। अद्वितीय, अद्वितीय मतलब दूसरी, दूसरी वृद्धावस्था, दूसरी वृद्धावस्था के समूह से, इव माने मानो। देखो एक वृद्धावस्था तो उनको घेरा ही था, लेकिन वो वृक्ष की जो त्वचा पहने हुए हैं, अपने शरीर पर ओढ़े हुए हैं वृक्ष की त्वचा को, बलकल को, ऐसा लग रहा है कि दूसरी वृद्धावस्था का समूह पूरा आ गया हो, जिससे उन दूसरी वृद्धावस्था का क्या आ गया हो, समूह आ गया हो, और जिसने उनको ढक लिया हो। दूसरी वृद्धावस्था का समूह आ गया हो, उनको ढक लिया हो। वो शरीर के ऊपर वृक्ष की त्वचा को जो ओढ़े हुए हैं, ऐसा लग रहा है कि दूसरी वृद्धावस्था का समूह आ गया है और उसने जो है उनको ढक लिया है।
एक वृद्धावस्था तो उनको अपने कब्जे में ले ही रखी है, बूढ़े हो ही गए हैं, लेकिन जो त्वचा वृक्ष की ओढ़े हुए हैं, ऐसा लग रहा है दूसरी वृद्धावस्था आ गई है और उनको जो है उसने ढक लिया है। तो मने अद्वितीय बलकलेन, अब यहाँ कहीं पर द्वितीय पाठ है, अद्वितीय पाठ है, ठीक है, तो अर्थ उसका रही यही रहेगा। कहीं कहीं पर क्या है, अद्वितीय पाठ है, कहीं द्वितीय है, तो अद्वितीय का मतलब अपूर्व, अपूर्व ऐसा अर्थ भी रह सकता है, मतलब जैसी पहले न देखी गई हो ऐसी अद्वितीय। अथवा द्वितीय पाठ है तो उसके अनुसार मैंने आपको बता दिया दूसरी वृद्धा। अद्वितीय का मतलब भी वही रहेगा, अपूर्व, लेकिन मतलब जो पहले एक थी उससे ये विलक्षण है, अलग ही है कुछ, ठीक है। एक वृद्धावस्था ने तो घेर ही रखा है, ये दूसरी वृद्धावस्था जो है ये एक अलग ही वृद्धावस्था है। तो अद्वितीय ने मतलब दूसरी वृद्धावस्था का समूह, ये जो है जरा जालक का अर्थ है। जरा माने बुढ़ापा का, जालक माने समूह, तो ऐसे समूह से दूसरे अद्वितीय मतलब भी अपूर्व, मतलब जो पहले जैसी न देखी गई ऐसी है, पहले आई थी लेकिन वो वैसी नहीं थी, बुढ़ापा वैसा नहीं था, ये अलग ही है कुछ, अद्वितीय का अर्थ होगा। अद्वितीय करेंगे तो द्वितीय मतलब दूसरी वृद्धावस्था के समूह माने जरा मतलब बुढ़ापे के जालक यानी समूह से संच्छादित माने ढके हुए जाबाली को तोता बता रहा है कि मैंने देखा। और क्या देखा तो कहते हैं आसन्न वर्तिना। आसन्न वर्तिना का मतलब ही है, मतलब है पास में स्थित, आसन्न माने पास में, वर्तिना का मतलब है विद्यमान, वर्तमान, पास में वर्तमान मतलब पास में रखा हुआ। कौन रखा है पास में? स्फाटिक कमंडलू, स्फटिक का बना हुआ कमंडलू रखा है, ठीक है, स्फटिक का बना हुआ कमंडल, कमंडल रखा है जिसमें मंदाकिनी का सलिल भरा हुआ है। मंदाकिनी का यानी गंगा का, सलिल माने जल, उस जल से पूर्ण माने भरा हुआ, आसन्न माने पास में, वर्तिना माने वर्तमान है, स्थित है, रखा है। और किस कैसा रखा है तो मंदाकिनी के सलिल से पूर्ण है, मंदाकिनी यानी गंगा जी के जल से पूर्ण माने भरा हुआ है। और त्रिदंड उपविष्टेन मतलब कि तीन डंडों के ऊपर जो है रखा हुआ है, ठीक है, मतलब एक कोई कुछ है जिसमें जो है तीन डंडे हैं, तो उन तीन डंडों का जो है कुछ कोई भी माने एक पीठ, एक आसन जैसा है जिसके ऊपर वो कमंडलू रखा हुआ है। तीन डंडे भूमि पर हैं, उसके ऊपर वो कमंडलू रखा हुआ है, ठीक है। तो त्रिदंड मतलब है तीन दंडों की तिपाई कह सकते हैं हम, जैसे एक होता है चारपाई, चारपाई होती है, ठीक है, चारपाई होती है, तो अब इसमें चार पैर लगा देने हैं। अब आप लोग चारपाई तो जानते ही हैं। तो यहाँ पर क्या है, त्रिदंड मतलब तिपाई, तीन पैर का कुछ, कोई तीन डंडों का कुछ एक आसन, उस आसन पर उपविष्ट माने रखा हुआ है, बैठा हुआ नहीं है, रखा हुआ है। क्या रखा हुआ है? कमंडलू रखा हुआ है, ठीक है। स्फाटिक कमंडलुना, स्फाटिक यानी स्फटिक मणि का, ठीक है। क्या रखा हुआ है? स्फटिक मणि का कमंडलू, कमंडल रखा हुआ है, ठीक है। उस कमंडल रखा हुआ है, उस कमंडल के द्वारा उपशोभमानम माने सुंदर लग रहे हैं, उस कमंडल के द्वारा सुंदर लग रहे हैं। कौन? जाबाली। जाबाली जो है उस कमंडलू के कारण सुंदर लग रहे हैं। कैसे सुंदर लग रहे हैं? तो ऐसे बता रहे हैं कि जैसे राजहंस से, जैसे श्रेष्ठ हंस से, जैसे श्रेष्ठ हंस से जो विकच पुंडरीक राशि है, विकच माने खिला हुआ, पुंडरीक माने कमलों का जो राशि है, राशि यानी समूह, उस समूह की तरह, इव माने होता है की तरह, ठीक है। विकच माने खिला हुआ, पुंडरीक माने कमलों का जो राशि यानी समूह है, उस समूह की तरह राजहंस यानी श्रेष्ठ हंसों से उपशोभमान माने सुंदर लग रहे हैं। कौन? जाबाली। समझ में आ गया कि नहीं? स्फाटिक कमंडलुना मतलब स्फटिक मणि का बना हुआ जो कमंडलू, उस कमंडलू के द्वारा विकच पुंडरीक राशिम इव, विकच माने खिला हुआ है, जो समझिएगा कि ये जो है कमंडलू रखा हुआ है, एक तरफ जाबाली है, यहाँ जाबाली हो गए जैसे, और यहाँ ये तिपाई हो गई, इसके ऊपर कमंडलू रखा हुआ है, तो ऐसे सुशोभित हो रहे हैं जैसे किनारे हंस बैठा हुआ हो और माने वहां पर जो है खिले हुए कमलों का समूह हो। तो विकच माने खिले हुए, पुंडरीक माने कमलों का राशि यानी समूह, उस समूह की तरह जाबाली जो है उपशोभमान माने सुंदर लग रहे हैं। और जैसे वहां किनारे क्या हो, राजहंस बैठा हुआ, श्रेष्ठ हंस बैठा हुआ हो, ठीक है।
जबकि वहां पर है क्या, स्फटिक मणि का बना हुआ कमंडलू है, और जो आसन्नवर्ती मैंने पास में ही वर्तमान है, और मंदाकिनी सलिल से भरा हुआ है। ठीक है, मंदाकिनी के सलिल से, जल से भरा हुआ है, गंगा जी के जल से, और त्रिदंड माने तिपाई पर वो रखा हुआ है। कौन? कमंडलू। उस कमंडलू के द्वारा ऐसे सुंदर लग रहे हैं जैसे खिले हुए कमलों का समूह राजहंस के द्वारा सुंदर लगता है। ठीक है, इतना समझ आ गया कि नहीं? अब कहते हैं कि उन्होंने अपनी स्थिरता से, उन्होंने अपनी स्थिरता से, उनके अंदर इतनी स्थिरता है कि उन्होंने पर्वत को भी क्या कर दिया है, माने उनके अंदर पर्वत से भी ज्यादा अचलता है। पर्वत होते हैं ना, अचल होते हैं, स्थिर होते हैं, लेकिन अपनी स्थिरता से, स्थिरता, स्थिरता से अचलों, अचला नाम, अचलों को, अचल माने पर्वत, मतलब पर्वत से ज्यादा स्थिरता उनके अंदर है। उन्होंने अपनी स्थिरता को क्या किया, पर्वत को बांटा है। पर्वत से ज्यादा स्थिरता उनके अंदर है, अपनी स्थिरता को उन्होंने बांट करके पर्वत को दे दिया है। ठीक है, बात समझ में आई कि नहीं? गांभीर्येण सागराणाम, गंभीरता, गंभीरता यानी गहराई, गहराई जो है सागरों से भी ज्यादा है। सागरों को भी उन्होंने क्या किया है, समुद्र को, समुद्र को उन्होंने अपनी गहराई दी है, उनके पास ज्यादा गहराई है समुद्र से भी ज्यादा। तेजसा सवितु कहते हैं, सविता यानी सूर्य, सूर्य को उन्होंने क्या दिया है, अपना प्रताप दिया है, अपना तेज दिया है। बात समझ में आई कि नहीं? तेज दिया है, उनका प्रताप सूर्य से ज्यादा है, उन्होंने सूर्य को तेज दिया है। और प्रशमेन तुषार रश्मि है, तुषार कहते हैं शीतल, रश्मि यानी किरणें, तो तुषार रश्मि नाम है चंद्रमा का। चंद्रमा और प्रशम कहते हैं माने शांति। चंद्रमा जो है, चंद्रमा की किरणें व्यक्ति के ताप को शांत करती हैं ना, संताप को, कष्ट को, तो सूर्य की किरणों से उत्पन्न ताप को शांत करती हैं। तो प्रशम यानी शांति, शांति के द्वारा जो है तुषार रश्मि, तुषार रश्मि मतलब चंद्रमा, तो जो चंद्रमा है वो चंद्रमा को भी उन्होंने क्या किया है, प्रशम, शांति दी है। बात समझ में आई कि नहीं? मतलब उनके पास ज्यादा शांति थी, उन्होंने जो है थोड़ी सी उठा करके किसको दे दी, चंद्रमा को दे दी। तो प्रशमेन तुषार रश्मि है, माने तुषार, तुषार मतलब होता है ठंडी रश्मि यानी किरणें, तो वो किरणें जो है ठंडी किरणें किसकी होती है, चंद्रमा की। तुषार माने शीतल और रश्मि यानी कि किरणें, तो तुषार रश्मि किरणों वाला चंद्रमा, उस चंद्रमा, ठीक है, उस चंद्रमा को उन्होंने क्या किया है, प्रशम माने शांति दी है। और निर्मलता, निर्मलता यानी कि अति स्वच्छता, स्वच्छता रूपी गुण उन्होंने अंबर तल यानी आकाश को आकाश को दिया है, ठीक है। तो इन सब गुणों से, इन सब गुणों से गुणों से, इन सब के लिए, इन सबको, ठीक है, इन गुणों से इनको संविभागम इव कुर्बाणम, इव माने मानो, कुर्बाणम माने कर रहे हैं जाबाली, संविभाग कर रहे हैं। संविभाग का अथवा कहीं कहीं सविभाग पाठ भी है, तो सविभाग या समविभाग का मतलब होता है कि अपनी वस्तु, अपनी वस्तु से कुछ भाग करके दूसरों को को प्रदान करना, दूसरों को देना। हमारी वस्तु है, हमने उसमें से कुछ निकाल करके आपको दे दिया, इसको कहेंगे समविभाग। तो यहाँ पर ये अपनी स्थिरता से निकाल के थोड़ा थोड़ा सा पर्वतों को दे दिए, अपनी गंभीरता को, गहराई को निकाल के थोड़ा समुद्र को दे दिए, अपनी जो है तेज था इनके पास बहुत ज्यादा, थोड़ा सा बांट के जो है सविता को दे दिए। ऐसे शांति प्रशम मन शांति थी, थोड़ा तुषार रश्मि चंद्रमा को दे दिए, अपनी निर्मलता को थोड़ा अंबरतल आकाश को दे दिए। तो इस प्रकार से इन गुणों के द्वारा संविभाग इव, इव माने मानो संविभाग कर दिया है, संविभागम कुर्बाणम, संविभाग कर रहे हैं। बात समझ में आई कि नहीं? अपने गुणों को जो है सम्यक रूप से विभाग करके तोड़ तोड़ करके इन सब चीजों को, इन सब पर्वतों को, समुद्र को इत्यादि को बांट दिए हैं। समझ में आया कि नहीं? देखो अब बात यह है कि पर्वतों में क्या है, पर्वत जो होते हैं कंपते नहीं है, यही उनकी स्थिरता है। लेकिन ऋषि की स्थिरता क्या है? ऋषि का चित्त स्थिर है, ऋषि का मन स्थिर है। सम, समुद्र जो होते हैं गहरे होते हैं, उनमें बहुत गहराई होती है। लेकिन ऋषि का गहराई क्या है कि ऋषि के स्वभाव को समझा नहीं जा सकता, उनका स्वभाव बहुत क्या होता है, गहरा होता है। आदित्य का, सूर्य का जो प्रताप है, तेज है, वो क्या है, उसकी किरणें बहुत गर्म होती हैं। और इनका तेज क्या है, तो इनकी तपस्या का महात्म्य, इनकी इतनी ज्यादा तपस्या है, यही इनका बहुत बड़ा तेज है और उन सूर्य से ज्यादा है। और चंद्रमा की प्रशम माने शांति क्या होती है कि चंद्रमा का स्वरूप शीतल होता है, चंद्रमा शीतलता प्रदान करता है। लेकिन ऋषि क्या करते हैं, सम उनके पास कैसा है, उन्होंने इंद्रियों को अपनी शांत कर लिया है, इंद्रियों को अंतर्मुखी बना लिया है, इंद्रियां उनकी बाहर विषयों में नहीं जाती। ठीक है, ऋषि में निर्मलता स्वच्छता क्या है कि ऋषि के पास पाप नहीं है, पाप रहित है। ठीक है, और जो माने आसमान है उसकी स्वच्छता, उसमें किसी भी प्रकार के वायु इत्यादि में विकार ना होना, आसमान की स्वच्छता है, तो उनकी स्वच्छता अधिक है। बात समझ में आई कि नहीं?
उनकी स्वच्छता अधिक है और वो जो है उनके ये गुण अधिक हैं, उन्होंने अपने गुणों को विभाग करके और इन इन चीजों को प्रदान कर दिया है। तो संविभागम इव कुर्बाणम, अपनी वस्तु से कुछ भाग करके दूसरों को दे करके, इव माने इव माने मानो संविभाग कर रहे हो, अपनी वस्तु का भाग कुर्बाणम माने कर रहे हो, कर रहे हो। ऐसे कौन है? ऐसे जाबाली हैं। ठीक है। और फिर वैनतेयम स्वप्रभावोपात द्विजाधिपत्यम, ये हम क्या करेंगे अगले पाठ में इनके अन्य विशेषणों को देखेंगे। इस पाठ को यहीं तक रहने देते हैं। सर्वेभ्यो नमो नमः।